वेलकम स्टूडेंट्स तो इसके पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको शिवराज सिंह चौहान हमारे मुख्यमंत्री जी की क्लिप दिखाया तो उसमें उन्होंने स्वयं कहा है कि दसवीं की वार्षिक परीक्षा नहीं होगी। तो इसी के रिलेटेड देखिए ऑफिशियल नोटिस भी यहाँ पर जारी कर दिया गया है। ऑफिशियल नोटिस आप देख सकते हैं। तो ऑफिशियल नोटिस में भी कहा है कि दसवीं की वार्षिक परीक्षा अब नहीं होगी, लेकिन छात्रों के मन में सवाल है कि फिर उनका आंतरिक मूल्यांकन किस प्रकार किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में आपको प्राइवेट और रेगुलर दोनों छात्रों को बताऊंगा कि आपका मूल्यांकन किस प्रकार पर, किस आधार पर किया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहला पॉइंट हमें दिया है नियमित परीक्षार्थियों हेतु। तो देखिए पहला पॉइंट यहाँ पर दिया है, प्रत्येक परीक्षार्थी की अर्धवार्षिक परीक्षा या प्री बोर्ड परीक्षा, यूनिट टेस्ट एवं आंतरिक मूल्यांकन के अंक शाला में उपलब्ध है। यानी कि देखिए कई जो विद्यार्थी उन्होंने या तो प्री बोर्ड परीक्षा दी है या फिर अर्धवार्षिक परीक्षा दी है। ज़्यादातर छात्रों ने नहीं करा है, किसी न किसी परीक्षा को छोड़ दिया है। यदि उन्होंने प्री बोर्ड परीक्षा दी है तो उनका प्री बोर्ड के अंक गिनेंगे, यदि उन्होंने अर्धवार्षिक परीक्षा दी है तो उनके अर्धवार्षिक परीक्षा के अंक गिने जाएंगे। यदि उन्होंने दोनों परीक्षा दी है तो दोनों में से जिसमें सबसे ज़्यादा अंक मिले हैं उसके नंबर को यहाँ पर गिने जाएंगे। यही पॉइंट आपका स्पष्ट हो जाता है। दूसरा यूनिट टेस्ट, यानी कि जो आपके है ना जो रिवीजन टेस्ट हुए थे हम उसे भी कह सकते हैं, और आंतरिक मूल्यांकन, आंतरिक मूल्यांकन में शाला द्वारा बीस अंक प्रदान किए जाते हैं। तो इन सभी तीनों को मिलाकर आपका सौ अंकों का रिजल्ट तैयार किया जाएगा। ये आपका पहला पॉइंट क्लियर हो जाता है। अब देखिए दूसरे पॉइंट में कहा गया है mpboard द्वारा जो रिजल्ट होगा है ना, शाला शिक्षक जो आपके स्कूल जो शिक्षक है वे ओ एम आर सीट्स में आपका रिजल्ट भरकर mpboard को पहुंचाएंगे। तो देखिए इन ओ एम आर सीट्स में बीस बार अधिकतम बीस अंक भर जाने का प्रावधान है। प्रत्येक परीक्षार्थी को बीस बार सौ में से बीस प्राप्त अंकों को शाला द्वारा बीस अंकों में से प्राप्त होने वाले अंकों में प्रोराटा आधार पर परिवर्तित कर इन प्राप्तांकों को मंडल द्वारा प्रेषित ओ एम आर सीट्स में बीस बार अंकित किया जावे। अर्धवार्षिक प्री बोर्ड परीक्षाओं में से किसी एक परीक्षा का पचास प्रतिशत अधिभार, यानी कि आपकी जो प्री बोर्ड परीक्षा या फिर अर्धवार्षिक परीक्षा में से जो आपका है ना जित जितने भी नंबर आपको मिले, मान के चलिए आपको सौ में सौ अंक मिले तो आपके केवल पचास अंक वहाँ पर गिने जाएंगे, है ना। दूसरा यूनिट टेस्ट, यदि एक से अधिक यूनिट टेस्ट आयोजित कराएगा हो है ना, यानी कि जो आपके रिवीजन टेस्ट हुआ था उसके आपके तीस परसेंटेज जो मार्क्स है वे कैलकुलेट कर लिए जाएंगे। और जो आपका शाला की तरफ से आंतरिक मूल्यांकन हम उससे कहेंगे, शाला जो आप जो शिक्षक होते हैं आपका नेचर देखकर है ना, आपका नेचर कैसा है, अपने आधार पर वे बीस में से आपको नंबर प्रदान करेंगे। तो ज़्यादातर जो शिक्षक होते हैं वे बीस में से बीस अंक प्रदान कर देते हैं, क्योंकि छात्रों का ना वे समझ जाते हैं कि किस प्रकार का वे छात्र होता है। तो मतलब कि आपके प्री बोर्ड या अर्धवार्षिक परीक्षा के आपके पचास अंक कैलकुलेट किए जाएंगे, जो आपके रिवीजन टेस्ट है उसके आपके तीस अंक कैलकुलेट किए जाएंगे, और जो आपके साल की तरफ से जो नंबर दिया जाता है उसके आपको बीस अंक कैलकुलेट किए जाएंगे। ये बात आपकी क्लियर हो जाती है।
ठीक है, इस प्रकार यदि किसी परीक्षार्थी को उपरोक्त फॉर्मूले के आधार पर यदि किसी विषय में 100 में से कुल 80 अंक प्राप्त होते हैं तो ओ एम आर सीट्स में प्रोरेटा आधार पर 16 अंक अंकित किए जाएंगे। यानी कि यदि आपका, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है, सारी ये बातें आपको दी गई है। ये सब फिर नीचे वो बातें आती जो आपको पहले बता दी गई है। ठीक है, अब ये जो पाँच पाँचवा पॉइंट है ये शाला की तरफ से लागू होता है, आपके लिए कुछ मायने नहीं रखता है। तो इस प्रकार से आपका नियमित छात्रों का यहाँ पर रिजल्ट तैयार किया जाएगा। उम्मीद आप सभी को समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम बात ले बात कर लेते हैं स्वाध्याय यानी प्राइवेट परीक्षार्थियों की। तो देखिए, जो प्राइवेट परीक्षार्थी, जो प्राइवेट स्टूडेंट्स है, उनकी किसी प्रकार की अर्धवार्षिक परीक्षा नहीं ली गई थी, किसी प्रकार की, है ना, कोई भी तिमाही छमाही कुछ भी परीक्षा नहीं ली गई थी, तो उनका रिजल्ट अब कैसे कैसे तैयार किया जाएगा। तो इस संबंध में बोर्ड ने कहा कि उनका उनका आंतरिक मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, उन्हें सीधे सभी विषयों में तैंतीस तैंतीस अंक प्राप्त दे दी जाएंगे, यानी कि उनको सभी को पास कर दिया जाएगा। इस आधार पर उनका मूल्यांकन किया जाएगा। तो उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया, सब क्लियर हो गया होगा आपको। यदि फिर भी कोई डाउट रह जाता तो आप comment करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम आपको उसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।